Hi everyone, welcome to Step Up Guide. So पहले मैं बता दूं, ये वीडियो बाइलिंगुअल होगा जिससे कि कुछ संविधान के शब्द आसानी से समझ में आ सके। ये वीडियो बेसिक लर्नर को ध्यान में रखते हुए बनाया गया है। जैसे कि आप लोगों ने थंबनेल में देखा, आज हम एक ऐसे केस के बारे में जानेंगे जिसने भारतवर्ष के लोकतंत्र को खोने से बचा दिया। एक ऐसा केस जिसने साबित कर दिया कि संविधान ने जो हम लोगों को मूल अधिकार दिए हैं, यानी कि फंडामेंटल राइट्स, उसे कोई भी गवर्नमेंट हमसे छीन नहीं सकता। तो चलिए आज हम उस केस के बारे में जानते हैं। पर पहले हमें संविधान के बारे में कुछ ऐसी चीज़ जानना है जिससे आप लोग इस केस के हर एक पहलू को समझ पाए। अगर आप Step Up Guide को फॉलो करना चाहते हैं तो ये रहा हमारा Telegram चैनल एंड ये रहा हमारा Facebook पेज, जिसमें कि हम Daily_Current_Affairs के रेगुलर अपडेट देते रहते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो जैसे कि आप लोग जानते हैं कि हमारा देश संविधान के हिसाब से चलता है, जो कि हमारे संविधान निर्माताओं ने हमें आज़ादी के उपहार स्वरूप दिया है और उन लोगों ने हम सभी नागरिकों के लिए कुछ मूल अधिकार दिए हैं जिससे किसी भी कारण कोई भी हमारी आज़ादी छीन ना पाए। पहले बात, हमारे मूल अधिकार संविधान के भाग 3 के अनुच्छेद 12 से 35 तक हमें दिया गया है। दूसरा, यदि हम संविधान के किसी भी अनुच्छेद को बदलना या अनुच्छेद में कुछ जोड़ना चाहते हैं तो उसे संविधान संशोधन कहा जाता है, यानी कि कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट। तीसरी बात, अनुच्छेद 368 हमें संविधान में कोई भी संशोधन करने की क्षमता देती है, यानी कि article 368 gives power to parliament to amend constitution. और आखिरी बात, संविधान के बनने से 1977 तक अनुच्छेद 31 जो कि हमें संपत्ति रखने का अधिकार देता है, हमारे मूल अधिकार थे। पर 1977 में 44वां संविधान संशोधन करके इस मूल अधिकार को अनुच्छेद 301 के तहत कानूनी अधिकार बना दिया गया है। संविधान के बनते ही पहले संविधान संशोधन के अंदर हमारे पूर्व प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू जी ने दो नए क्लॉज यानी कि धाराएँ 31 ए एवं 31 बी के तहत एक नया अनुसूची जो कि नाइन्थ शेड्यूल नाम से जाना जाता है जोड़ दिया और जिसमें लिख दिया गया अगर कोई भी लॉ नाइन्थ शेड्यूल के अंदर आएगा तो वो न्यायिक समीक्षा यानी कि जुडिशियल रिव्यू से बाहर होगा। और आर्टिकल 15 के तहत एक नया सब क्लॉज 4 जोड़ दिया जो कि कुछ विशेष वर्ग को शिक्षा में समानता का अधिकार देता है। इस सब संशोधन से हमारे मूल अधिकार कुछ हद तक खंडित होता है, यानी आर्टिकल 368 जो कि संविधान संशोधन का अधिकार देता है, वैसे ही आर्टिकल 13 कहता है अगर कोई भी संविधान संशोधन हमारे मूल अधिकार को खंडित करने का कोशिश करे तो तभी वो अधिनियम असंवैधानिक माना जाएगा।
उसी के तहत उन्नीस सौ इक्यानवे में शंकरी प्रसाद जी ने SupremeCourt में केस किया, जो कि Shankari Prasad versus Union of India नाम से फेमस है। पर SupremeCourt ने उस संविधान संशोधन को कानूनी माना। फिर 1964 में सत्रहवां संविधान संशोधन करके, यानी कि सेवनटीन कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट करके, कुछ स्टेट लैंड रिफॉर्म एक्ट को, यानी कि भूमि सुधार अधिनियम को नौवें अनुसूची में डाल दिया गया, जिससे कि पंजाब के सज्जन सिंह जी ने 1965 में SupremeCourt में केस किया। पर इस जजमेंट में भी SupremeCourt ने अपने उन्नीस सौ इक्यानवे के जजमेंट को ही सही माना। पर उन्नीस सौ सड़सठ में गोलकनाथ जी, जो कि पंजाब लैंड रिफॉर्म के खिलाफ थे, उनका केस, जो कि Golaknath versus Union of India नाम से फेमस है, इस केस में SupremeCourt ने 11 जज के बेंच गठित की और 6-5 से पिछले सभी जजमेंट के खिलाफ फैसला सुनाया और कहा state can not amend fundamental rights, यानी पार्लियामेंट संविधान के मूल अधिकारों को अमेंड नहीं कर सकता। और साथ ही में कहा आर्टिकल 13 आर्टिकल 368 को भी कंट्रोल करता है और government directive principle of state policy, यानी कि राज्य के निर्देशक सिद्धांत को फॉलो करने के लिए फंडामेंटल राइट्स को खंडित नहीं कर सकता। इससे गवर्नमेंट को गुस्सा आया और इंदिरा गांधी जी के गवर्नमेंट ने 24वां, 25वां और 26वां संविधान संशोधन किया और साथ ही 29वां संविधान संशोधन करके केरला के लैंड रिफॉर्म बिल को नाइन्थ स्केड्यूल में जोड़ दिया, जिससे कि हमारे मूल अधिकार अनुच्छेद 26, जो कि धार्मिक संपत्ति का प्रावधान करने की शक्ति देता है, यानी कि power to manage religious property, उसे खंडित करता है। तभी श्री श्री Kesavananda भारती जी, जो कि कसारगोड डिस्ट्रिक्ट केरला के एदनीर मठ के स्वामी जी थे, यानी कि पॉन्टिफ ऑफ एदनीर मठ, उन्होंने SupremeCourt में केरला के इस बिल के खिलाफ और साथ ही 24वां 25वां संविधान संशोधन के खिलाफ केस किया। और इस केस के वकील थे प्रख्यात न्यायविद यानी कि इमिनेंट ज्यूरिस्ट नाना पालकीवाला, जिन्होंने गवर्नमेंट के हर एक प्रयास को नष्ट कर दिया। और 68 डेज के हियरिंग के बाद SupremeCourt ने एक ऐसा जजमेंट दिया जिसने हमारे मूल अधिकार को जीवन काल के लिए बचा लिया। तेरह जज के बेंच ने इस केस का जजमेंट दिया। न्यायाधीश एस एम सिकरी, जो कि thirteen chief justice of India थे, उनकी अध्यक्षता में सात छः के से इस केस का जजमेंट आया। SupremeCourt ने 24वां, 25वां एवं 29वां संविधान संशोधन सही माना और कहा सामान्य कानून के तहत मूल अधिकार को सीमित किया नहीं जा सकता।
हाँ, पर संविधान संशोधन करके मूल अधिकार को सीमित किया जा सकता है। साथ ही संसद को संविधान को संशोधन करने की शक्ति है, लेकिन संविधान के संशोधन करने की शक्ति संविधान को बनाने की शक्ति के बराबर नहीं है। That means Parliament has power to amend Indian Constitution, but don't have the power to recreate the Constitution. This power only belongs to Constituent Assembly. और कहा पार्लियामेंट संविधान के मूल ढांचा यानी कि Basic Structure को संशोधन नहीं कर सकता और SupremeCourt न्यायिक समीक्षा कर सकता है यानी कि जुडिशियल रिव्यू कर सकता है गवर्नमेंट के हर एक लॉ को। और इस तरह Kesavananda Bharti जी और नाना पालकीवाला जी ने मिलके संविधान को बचा लिया। But the story but the story not ended here. Indira Gandhi ji ने उनतीसवां एवं इकचालीसवां संविधान संशोधन, जिसमें लिखा गया कि कोई भी प्राइम मिनिस्टर के ऊपर सिविल या क्रिमिनल केस नहीं चल सकता, और साथ ही प्रेसिडेंट के कार्यकाल को भी सीमित करने की कोशिश की संविधान में, पर इस जजमेंट के बाद इन सभी प्रावधानों को असंवैधानिक माना गया। साथ ही 1975 में ए एन रे, जो कि SupremeCourt के न्यायाधीश थे, उन्होंने फिर से भारती केस को रीओपन करने की कोशिश किया, पर इस बार फिर से नाना पालकीवाला जी ने साबित कर दिया कि बिना किसी रिव्यू पिटीशन यानी कि समीक्षा याचिका के कोर्ट किसी भी केस को रीओपन नहीं कर सकता, और इस तरह हमारा मूल ढांचा हमारे मूल अधिकारों की रक्षा करता है। और अंत में 1991 में बामन राव केस ने जुडिशियल रिव्यू को भी Basic Structure में शामिल कर दिया। और ये रहा हमारा Basic Structure Doctrine, आप इसे पढ़ सकते हैं और साथ ही इस केस को आप डिटेल में इस बुक से पढ़ सकते हैं जो कि the Kesavananda Bharati case, the untold story struggle for supremacy by SupremeCourt and Parliament, जो कि टी आर अंध्यारुजिना जी ने लिखा है। तो थैंक यू सो मच। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो कमेंट बॉक्स में प्लीज़ बोलिएगा। Okay, bye.